हेलो स्टूडेंट्स, आपका हमारे चैनल Amplitude Studies में स्वागत है। और ये वीडियो मैं Polytechnic के उन स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जो अभी अभी फ़र्स्ट सेमेस्टर में जिन्होंने एडमिशन लिया है, और चाहे वो आप किसी भी ब्रांच के हों, आपको कुछ कॉमन सब्जेक्ट्स हैं जो पढ़ने ही पड़ते हैं। तो उनमें से Applied Maths फर्स्ट एक सब्जेक्ट है जो कि सभी ब्रांच के बच्चों को पढ़ना पड़ता है, क्योंकि इसका यूज़ उनके आगे आने वाले जो सब्जेक्ट्स होंगे उनके ब्रांच से रिलेटेड उनमें यूज़ होता है इनका। तो इसलिए आपको मैथ्स, Physics, केमिस्ट्री ये सब सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट का सिलेबस डिस्कस करने वाला हूँ कि आपको उससे क्या-क्या क्यों पढ़ना है, क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या उससे फ़ायदा मिलेगा। तो देर न करते हुए आइए चलते हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट के सिलेबस पे। और ये मैं बता दूं कि ये सभी ब्रांच में कॉमन है, तो ये वीडियो फ़र्स्ट सेमेस्टर के हर बच्चे के लिए आवश्यक है। तो देखिए, ये है अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट का सिलेबस। और जैसा मैं पहले भी कुछ वीडियोस में डिस्कस कर चुका हूँ कि मैथमेटिक्स के लिए लेक्चर्स जो हैं फाइव हैं और ट्यूटोरियल प्रैक्टिकल इसमें नहीं होता है, तो इनके लेक्चर्स भी नहीं होंगे, केवल थ्योरी के पाँच लेक्चर्स आपके होंगे। ये पाँच लेक्चर आप किस तरह एक वीक में अरेंज किए जाते हैं ये आपके टाइम टेबल पे डिपेंड करेगा। ज़्यादातर ऐसा होता है कि दो लेक्चर एक साथ, दो लेक्चर एक साथ और एक अकेला लेक्चर डाल दिया जाता है कहीं पे। तो इस तरह से आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट के पाँच लेक्चर लगते हैं। अब आपको चीज़ें क्या-क्या पढ़नी है वो ध्यान दीजिए आप। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जैसे इसमें यूनिट्स दी हैं, यूनिट वन अलजेब्रा फर्स्ट है, यूनिट सेकंड अलजेब्रा सेकंड है, यूनिट थर्ड ट्रिग्नोमेट्री है, unit four differential calculus first, unit number five differential calculus second है। तो ये इसमें से कई बच्चे पूछते हैं इसमें से कितने नंबर का आएगा, इसमें से कितने नंबर का आएगा। तो देखिए यहाँ पर तो आपके केवल पीरियड्स मेंशन है कि बारह पीरियड में ख़त्म हो जाना चाहिए। इसके लिए भी बारह पीरियड अलॉट किए गए हैं। इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट पीरियड्स अलॉट किए गए हैं, लेकिन मार्क्स नहीं लिखे हैं यहाँ पे। तो मार्क्स के लिए आप जब सबसे लास्ट में आएंगे तब आपको यहाँ पर मिलेगा सजेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स। तो इसमें क्या है, टॉपिक वन आपको कितने कितने लेक्चर्स अलॉट किए गए हैं वो तो लिख दिए हैं। मार्क्स देखिए यहाँ पे लिखा है और वो भी परसेंटेज में लिखा है। कई बार बच्चे गलती कर देते हैं कि वो सोचते हैं टॉपिक वन बीस नंबर का आएगा, ऐसा नहीं है, ये हंड्रेड में से परसेंटेज दिया है। जो आपका मैथमेटिक्स का पेपर आएगा वो पचास नंबर का आता है। इसका मतलब यह है जितना भी मार्क्स यहाँ पे लिखा है उसका आप आधा आधा कर देंगे। जैसे फर्स्ट यूनिट के आगे बीस परसेंट लिखा है तो इसका मतलब मार्क्स अगर देखेंगे पचास में तो केवल दस नंबर का आएगा। सेकेंड यूनिट भी इसी तरह से दस नंबर की, थर्ड यूनिट छः नंबर की और चौथी और पांचवी यूनिट जो है वो आपकी बारह बारह नंबर की आएंगी। इस तरह से पचास नंबर का पेपर बनेगा।
तो आप देख सकते हैं कि जो बच्चे इस बात में बिलीव करते हैं कि मुझे क्या पढ़ना है, देखिए जो बहुत अच्छे बच्चे हैं पढ़ने में वो तो सब कुछ पढ़ेंगे, लेकिन जो थोड़ा एवरेज स्टूडेंट्स होते हैं जिनको ये चाहिए होता है कि मैं ये दो चैप्टर तैयार कर लूँ तो इससे मेरा काम चल जाए बस, तो उनके लिए ये डिस्ट्रीब्यूशन बहुत अच्छा रहता है। तो देखिए आप लास्ट की दो दो यूनिट है इनका वेटेज ज़्यादा है बारह बारह नंबर का, शुरू की दो यूनिट्स का वेटेज जो है आपका दस दस नंबर का है और तीसरी यूनिट का वेटेज केवल छः नंबर का है। तो अब आइए वापस चलते हैं हम डिटेल्ड कंटेंट्स पे। तो वापस आ गए हम डिटेल कंटेंट्स पे। देखिए अलजेब्रा फर्स्ट में आपको क्या क्या पढ़ना है, सीरीज़ पढ़नी है ए पी जी पी, उनका सम अगर टर्म्स हैं तो सम क्या होगा, एनथ टर्म क्या होगा, मीन वैल्यू क्या होगी। ध्यान दीजिए अगर जो बच्चे ट्वेल्थ करके आए हैं वो उन्होंने एक एच पी भी पढ़ी होगी, हार्मोनिक प्रोग्रेशन भी पढ़ी होगी, लेकिन वो यहाँ पे हमारे सिलेबस में नहीं है। तो देखिए ये नाम इसका जो मैथमेटिक्स है केवल मैथमेटिक्स नहीं रखा गया, अप्लाइड मैथमेटिक्स रखा गया है। तो अप्लाइड मैथमेटिक्स का सिलेबस जो है आपका जो कोर मैथमेटिक्स है जो आप पढ़ के आए हैं उससे थोड़ा कम रहेगा, क्योंकि ये वो मैथमेटिक्स है जो इंजीनियरिंग में अप्लाई होगी, तो इसलिए हमें केवल वही पढ़नी है चीज़ें जिनका यूज़ हमें करना है आगे। इसके बाद देखिए binomial theorem for positive, negative and fractional index है, इसका विदाउट प्रूफ है, इसका मतलब इससे प्रूफ से आपको कोई मतलब नहीं होगा। एप्लीकेशन ऑफ बाइनोमियल थ्योरम जहाँ जहाँ पे अप्लाई होती है वो चीज़ें आपने देखनी है। और तीसरा पार्ट है determinants, elementary properties of determinant of order two and three, multiplication, system of algebraic equations, consistency of equations and Cramer rule. मतलब आपको डिटर्मिनेंट्स और उनको उससे इक्वेशंस कैसे सॉल्व करेंगी, क्रैमर रूल वगैरह, ये सब चीज़ें इसमें पढ़नी है। तो ये दस नंबर का आपका पेपर में आना है इससे, तो इसको आप तैयार कर सकते हैं। इसके बाद यूनिट नंबर सेकंड पे चलते हैं, ये भी दस नंबर की आनी है। ये पहली यूनिट भी दस नंबर की आनी थी और दूसरी यूनिट भी जो है आपकी दस नंबर की आएगी। इसमें क्या है, अलजेब्रा सेकंड पार्ट है, vector algebra, dot and cross product, scalar and vector triple product. देखिए ट्वेल्थ में आपने डॉट एंड क्रॉस प्रोडक्ट तो पढ़ा होगा, लेकिन ये ट्रिपल प्रोडक्ट नहीं पढ़ा होगा, तो वो आपको यहाँ पे स्टडी करना है। कॉम्प्लेक्स नंबर्स में कॉम्प्लेक्स नंबर्स, रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है उनका, मॉडुलस कैसे निकालते हैं, एम्पलीट्यूड क्या होता है, डिमाइवर्स थ्योरम ये आपने ट्वेल्थ में पढ़ी होगी, its application in solving algebraic equations, mod function and its properties, ये आपको अलजेब्रा सेकंड में पढ़ना है, दस नंबर का इससे आएगा। और देखिए जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं महसूस हो रही होगी, लेकिन जो टेंथ पास करके बच्चे आए हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनत करें। मैं एक अलग वीडियो भी उनके लिए बनाऊंगा कि टेंथ वाले बच्चों को किस तरह से स्टडी करनी चाहिए ताकि वो ज़्यादा उन्हें डर ना लगे, क्योंकि उनके लिए सब कुछ नया है और देखिए शॉर्ट में है सब कुछ, कुछ कुछ चीज़ें छोड़ करके यहाँ पे सिलेबस बना दिया जाता है अप्लाइड साइंस में, तो इस वजह से उन्हें कभी-कभी कुछ बातें समझ में नहीं आती हैं, तो उन्हें हमेशा मतलब एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी, ये सोच के चलें। तो वो जो वीडियो बनाऊंगा उसको ज़रूर देखें, अभी कुछ दिन में बनाऊंगा मैं, तो ताकि उस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकें। तीसरी यूनिट पे देखिए आते हैं हम, ये ट्रिग्नोमेट्री है और दस पीरियड में ख़त्म होनी चाहिए, और ये आपकी जो है वो सिक्स मार्क्स की होती है।
अभी हमने नीचे देखा था सिक्स मार्क्स की थी ये। इसमें है relation between sides and angles of triangle, statement of various formula showing relationship between sides and angles of the triangle. ये चीज़ जो है अपने ट्वेल्थ में पढ़ी है, कोई इसमें नई बात नहीं है। उसी तरह से यहाँ भी है। Inverse circular functions, simple case only. तो ट्रिग्नोमेट्री का कम सिलेबस है, इसीलिए उसका जो वेटेज है वो भी केवल छः नंबर का है। इसके बाद हम आते हैं डिफरेंशियल कैलकुलस फर्स्ट चौथी यूनिट और पांचवी यूनिट डिफरेंशियल कैलकुलस सेकंड। इनमें देखिए आपका जो है सिलेबस ज़्यादा ज़्यादा है और ये जो है आपकी बारह बारह नंबर की यूनिट्स आनी है। कहने का मतलब है अगर कोई बच्चा कुछ ना करे ऊपर और केवल ये चार और पाँच यूनिट करके चला जाए तो बारह बारह चौबीस नंबर में चौबीस नंबर अगर पूरे भी ले आए तो उसे फेल होने से नहीं रोक सकता कोई। तो इसलिए बैक आना बहुत मुश्किल होता है वैसे तो, लेकिन समस्या यही है कि बच्चों की बैक बहुत आती है। मैथ्स में आती है, Physics में आती है, केमिस्ट्री में आती है, कुछ और इस, इनसे कम बैक इंजीनियरिंग ड्राइंग में आती हैं। फिर ऐसी सेकेंड सेमेस्टर में पहुंचेंगे आप, फिर आपकी applied math second, applied physics second, इनमें बैक्स आती हैं ज़्यादा। थर्ड सेमेस्टर में पहुंचेंगे तो अप्लाइड मैथ थर्ड में बैक आती हैं ज़्यादा। तो इसलिए इन सब्जेक्ट्स को आपको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा ताकि आप इनमें अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकें। तो देखिए डिफरेंशियल कैलकुलस फर्स्ट में क्या है, functions, limit, continuity, functions and their graphs, range and domain, elementary methods for finding limits, right and left, मतलब right hand limit, left hand limit दोनों, elementary test for continuity and differentiability. तो ये देखिए नया कुछ भी नहीं है, सब ट्वेल्थ का ही है इसमें। Methods of finding derivative, trigonometric functions, exponential functions, functions of function, logarithmic differentiation, differentiation of inverse trigonometric function, differentiation of implicit functions. Implicit मतलब अस्पष्ट, जो अलग-अलग ना किए जा सकें वेरिएबल्स, उस तरह के इम्प्लिसिट फंक्शन। तो इन सब के जो है डेरिवेटिव्स निकालने, ये आपके सिलेबस में है। अब आते हैं देखिए डिफरेंशियल कैलकुलस सेकंड पे। इसमें हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स हैं, लेबनिज थ्योरम है विदाउट प्रूफ, मतलब लेबनिज थ्योरम को अप्लाई तो करना है आपने, लेकिन इसका प्रूफ आपके सिलेबस में नहीं है। इसके बाद एप्लीकेशन है finding tangents, normal points of maxima minima, increasing decreasing function, rate, measure, velocity, acceleration, errors and approximation. मतलब जो डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़ी है उसका यूज़ इन चीज़ों में हमें सीखना है और यहीं पर आपका सिलेबस जो है वो ख़त्म हो जाता है।